नमस्कार दोस्तों, मैं समय समय पर आप सबके लिए bollywood से जुड़ी मज़ेदार खबरें लेके आती रहती हूँ। आज भी मैं आपके लिए एक ऐसी खबर लेके आई हूँ। बी टाउन की कई ऐसी फेमस एक्ट्रेस रही हैं जिनकी बेहद दर्दनाक तरीके से मौत हुई है। ऐसे में हम आपके लिए उनमें से कुछ चुनिंदा एक्ट्रेस के नाम लेकर के आए हैं। bollywood इंडस्ट्री बाहर से सबको देखने में ग्लैमरस और चकाचौंध का स्टेज मानी जाती है। ये लाजमी भी है क्योंकि हम बड़े पर्दे पर ऐसा ही कुछ तो देखते ही हैं। फिल्मी कलाकारों को फॉलो करना और उनकी तरह लाइफ स्टाइल जीना कभी-कभी हमारा पैशन भी बनता है, लेकिन पर्दे के पीछे की सच्चाई कुछ और ही होती है क्योंकि इन फिल्मी सितारों की लाइफ भी कहीं ना कहीं दुख और परेशानियों से भरी रहती है, जिसकी वजह से कई bollywood एक्ट्रेस गम में इतनी डूबी कि उनकी दर्दनाक मौत हो गई। ऐसे ही एक्ट्रेसों की लिस्ट हम आपके लिए लेकर आए हैं जिनकी बेहद दर्दनाक तरीके से मौत हुई। Madhubala हिंदी सिनेमा की दिग्गज एक्ट्रेस के नाम पर जब भी चर्चा की जाएगी तो उसमें अदाकारा Madhubala का नाम भी शामिल होगा। अपनी एक्टिंग और खूबसूरती के दम पर Madhubala अपने ज़माने की सबसे बेहतरीन एक्ट्रेस में शुमार रहीं, लेकिन सुपरस्टार दिलीप कुमार से ब्रेकअप के बाद Madhubala का जीवन काफ़ी दुख में कटने लगा। लेकिन बाद में जन्मजात दिल की बीमारी से Madhubala ने 50 साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया। बताया जाता है कि मरने से पहले करीब 8 सालों तक Madhubala बिस्तर में ही पड़ी रही। Meena kumari bollywood इंडस्ट्री के पुराने दौर की सबसे बेहतरीन एक्ट्रेस Meena kumari का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। माना जाता है कि बैजू बावरा, साहेब बीबी और गुलाम, पाकीजा जैसी कई फिल्मों में अपनी अदाकारी का जलवा बिखेरने वाली Meena kumari के पास जीवन के अंतिम क्षणों में हॉस्पिटल का बिल भरने तक के पैसे नहीं थे। लीवर सिरोसिस से जूझते हुए Meena kumari ने दर्दनाक तरीके से दुनिया को अलविदा कह दिया था। Parveen babi 80 के दशक में अपने अदाकारी और खूबसूरती से सनसनी मचाने वाली एक्ट्रेस Parveen babi का निधन भी काफ़ी दुखद रहा। 22 जनवरी 2005 को परवीन की लाश उनके घर में पाई गई। बताया जाता है कि परवीन का शव 3 दिन तक उनके घर में ही पड़ा रहा। उनके बाएं पैर में गैंग्रीन हो गया। साथ ही Parveen babi सिजोफ्रेनिया से ग्रस्त चल रही थी। मालूम हो कि डायरेक्टर महेश भट्ट के साथ रिश्ते को लेकर Parveen babi का नाम हमेशा चर्चा में रहा था। Smita patil bollywood के दिग्गज एक्टर राज बब्बर की दूसरी वाइफ और मशहूर एक्ट्रेस Smita patil ने भी कम उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया।
ऐसा माना जाता है कि साल 1986 में अपने बेटे और एक्टर प्रतीक बब्बर के जन्म के बाद स्मिता का काफ़ी दिक्कतें शुरू हो गई थी, जिसकी वजह से 31 साल की उम्र में ही Smita patil ने दुनिया को अलविदा कह दिया। दिव्या भारती नब्बे के दशक में महज दो साल के अंदर बारह फिल्में करने वाली मशहूर एक्ट्रेस दिव्या भारती को भला कौन भूल सकता है। दिव्या भारती की इन बारह फिल्मों में से दीवाना, विश्वात्मा, सोलह और शबनम जैसी कई फिल्में सुपरहिट साबित हुई, लेकिन 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को ये खबर सामने आई कि पांचवी मंजिल पर मौजूद अपने घर की खिड़की से गिरकर दिव्या भारती की मौत हो गई, जिसकी वजह से उनके फैंस का दिल टूट गया। मालूम हो कि इस घर में दिव्या अपने पति साजिद नाडियाडवाला के साथ रहती थी। तो ये थी bollywood से जुड़ी हुई एक और मज़ेदार खबर। ऐसी ही मज़ेदार खबरें जानने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।